Hello everyone and welcome आज के हमारे इस वीडियो में। आज इस वीडियो में हम जानेंगे alternator के बारे में। तो alternator होता क्या है और उसका हमारे इंजन में होना ज़रूरी क्यों है, ये इस वीडियो में हम जानेंगे, ना कि ये कि alternator काम किस तरीके से करता है। तो सबसे पहले मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि alternator लगा कहाँ रहता है। ये जो हमारे सामने अभी पिक है इंजन की, उसमें ये वाला जो पार्ट है ये alternator है। तो alternator अब आपको साफ-साफ दिख रहा है, इसकी जो पुली है वो टाइमिंग बेल्ट के साथ जुड़ी हुई रहती है। तो इसका जो कनेक्शन है वो थोड़ा इस तरीके से इस पिक में ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। alternator की जो पुली है वो हमारी जो है एसी कंप्रेसर के साथ, जो है क्रैंकशाफ्ट है उसके साथ, जो पावर स्टीयरिंग है उसके साथ और इन सब के साथ जो है वो एक ही बेल्ट से जुड़ी हुई रहती है। जो इसका गियर रेशियो है, मतलब इंजन का एक राउंड तो alternator के कितने राउंड, तो वो है three ratio one. Three ratio one यहाँ पे आ, कहने का मतलब है कि इंजन के एक राउंड पे, इंजन के एक राउंड पे alternator जो है हमारा तीन बार चक्कर काटेगा, alternator की पुली तीन बार घूम जाएगी। तो इसका गियर रेशियो जो है वो थ्री रेशियो वन, लगभग थ्री रेशियो वन नहीं तो फोर रेशियो वन, अलग अलग गाड़ियों में अलग अलग मेक, जैसे मारुति का अलग होगा और शेवरले का अलग होगा, ऑडी का अलग होगा, तो उस तरीके से डिफर करता है थ्री रेशियो वन से फाइव रेशियो वन तक के बीच में। alternator बेसिकली करता क्या है, अब जाहिर सी बात है, अब अगर ये बेल्ट इस पर लगी हुई है तो ये बेल्ट जो है वो alternator को ड्राइव दे रही है। तो alternator को जब ये बेल्ट ड्राइव देती है तो alternator हमारा जो है वो एसी करंट प्रोड्यूस करता है, ऑल्टरनेटिंग करंट प्रोड्यूस करता है। alternator के अंदर जो है रेक्टिफायर प्लेट भी लगी रहती है, वो रेक्टिफायर प्लेट जो है इस ऑल्टरनेटिंग करंट को डीसी करंट में रेक्टिफाई कर देती है, डीसी करंट में बदल देती है। क्योंकि हमारी जो गाड़ी है उसके अंदर जो करंट फ्लो हो रहा है वो डीसी डायरेक्ट करंट फ्लो होता है। अगर आप ये सोच रहे हैं कि हमारी गाड़ी के अंदर जो करंट फ्लो होता है वो सारा का सारा बैटरी से फ्लो होता है, तो ऐसा नहीं है। ये दिखाने के लिए मैं आपको एक अलग पिक दिखाता हूँ। इस पिक में आपको सारा कनेक्शन क्लियरली नज़र आएगा। ये हमारी बैटरी है, ये हमारा सेल्फ है, ये alternator है और ये यहाँ पे चाबी का कनेक्शन दे रखा है जिससे आप गाड़ी को स्टार्ट करते हैं।
अब यदि आपको यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि हमारी गाड़ी के अंदर जितना भी डीसी फ्लो होता है वो सारा का सारा बैटरी से होता है, तो ऐसा नहीं है। बैटरी जो है वो सेल्फ को, सेल्फ स्टार्टर को करंट सप्लाई करती है केवल एक बार, वो भी तब जब आप ये चाबी को घुमाते हो गाड़ी स्टार्ट करने के लिए। और वो सारा का सारा जो पावर जो बैटरी में है उसमें ज़्यादातर पावर जो है सेल्फ अपनी तरफ खींच लेता है और इंजन को स्टार्ट करता है। इंजन स्टार्ट होने के बाद बैटरी से करंट जाना हो जाता है बंद। बैटरी से जब करंट जाना बंद हो जाता है तो अब गाड़ी के अंदर करंट जाएगा तो जाए कहाँ से? उसके लिए हमने लगा रखा है alternator. Alternator की जो पुली है वो टाइमिंग बेल्ट से जुड़ी रहती है, जैसा कि हम देख ही चुके हैं। और जब इंजन घूमता है तो alternator भी घूमता है, और वो भी थ्री रेशो वन के गियर रेशो में। एक इंजन का राउंड होता है तो तीन राउंड इस पुली के होते हैं। तो <clears throat> alternator जब घूमता है तो डीसी सप्लाई गाड़ी के अंदर देता है। हर एक वायर, हर सेंसर को, जितनी भी लाइट्स हैं, टेल लाइट, फ्रंट लाइट, जो हमारा अंदर का म्यूज़िक सिस्टम है, ऑक्सिलरीज जितनी है, जितने भी सेंसर्स हैं, चाहे क्रैंक सेंसर हो, कैम सेंसर हो, उन सबको जो सप्लाई जाती है, यानी कोई भी पावर सप्लाई जो जाएगी वो alternator के थ्रू ही जाएगी। अब सवाल आता है कि बैटरी से क्यों नहीं जाएगी? भैया alternator लगाने की क्या जरूरत है जब बैटरी लगी हुई है तो? तो इसको समझना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और यही आज की इस वीडियो का मेन मुद्दा है। तो इसको हम आराम आराम से समझेंगे, ये चीज़ समझ में आनी चाहिए। बैटरी जब आप खरीदते हैं तो आप देखते होंगे कि बैटरी के ऊपर लिखा हुआ है कुछ इस तरीके से, जैसे मारुति की बैटरी है स्विफ्ट की या कोई एक्स वाई जेड कार है, तो 65 एम्पियर आवर, यानी एक घंटे तक लगातार 65 एम्पियर की सप्लाई कर सकते हैं, एक घंटे तक, एक घंटे तक। तो एक मिनट में कितनी कर पाएंगे? तो ये तो 65 एम्पियर आवर एक घंटे के लिए था, आवर को मिनट में कन्वर्ट करने के लिए इंटू 60 करेंगे। तो अभी हम 65 की जगह से 60 मान लेते हैं, इजी कैलकुलेट, ईजिली इसको कैलकुलेट करने के लिए। तो 60 इंटू सिक्सटी, कोई बैटरी अगर 60 एम्पियर आवर की है तो एक मिनट में कितनी सप्लाई दे सकती है? तो वो दे सकती है 3600 एम्पियर एक मिनट में। ये तो इस बैटरी की कैपेसिटी है, इसकी अंदर इसकी ताकत है, कैपेसिटी है इसकी बैटरी की। दूसरी तरफ बैटरी से सप्लाई खींचता कौन है? केवल एक ही कंपोनेंट है जो बैटरी से सप्लाई खींचता है, जो जिसको बैटरी जो है अपना पावर सप्लाई करती है, वो है हमारा स्टार्टर। अब स्टार्टर की को यदि आप कभी देखोगे, वैसे तो आप बहुत कम देखोगे क्योंकि आ, कोई भी जिसकी गाड़ी है वो एकदम से इन चीज़ों पे ध्यान नहीं देता, लेकिन फिर भी यदि आप टेक्निकल इंसान हो, टेक्निकल फील्ड में हो, तो स्टार्टर के ऊपर एक प्लेट लगी रहती है कि उस स्टार्टर की स्पेसिफिकेशंस क्या है। तो उस पर कुछ इस तरीके से लिखा रहता है 1.2 किलो वाट पावर, किलो वाट का तो मतलब पावर ही हो गया, और 12 वोल्ट। तो पावर का फॉर्मूला जो है, जहाँ तक मेरे को याद है अभी, बहुत इजी कैलकुलेशन है, power is equals to V into I, V into I. तो वी यहाँ पे हो गया वोल्टेज और आई हो गया एम्पियर करंट। तो पावर यदि हमारे पास वन, पावर यदि अगर हमारे पास 1.2 किलोवाट है, 1.2 किलोवाट यानी 1200 वाट है, तो is equals to V I. तो आई हमारे पास करंट क्या हो गया यहाँ पे 12 वोल्ट का हमारे, जैसा कि अभी हमने बात करी, तो 12 वोल्ट और 1200 वाट का ये सेल्फ है, तो यहाँ पे हमारे पास हो गया 100 एम्पियर। तो 100 एम्पियर ये सेल्फ जो है बैटरी से खींचता है। अभी जब हम गाड़ी स्टार्ट करते हैं तो एकदम नई गाड़ी है यदि, तो वो गाड़ी चंद सेकंड्स में ही स्टार्ट हो जाती है, तीन सेकंड में स्टार्ट हो जाती है, दो सेकंड में भी स्टार्ट हो सकती है। जब गाड़ी धीरे धीरे पुरानी होती है तो वो एक एक मिनट भी लेने लगती है। अब हम मान लेते हैं कि एक केस है ऐसा कि एक मिनट में गाड़ी स्टार्ट हो रही है, दूसरे तीसरे सेल्फ में गाड़ी स्टार्ट हो रही है, तो एक मिनट हो ही जाता है। और कई कई केसेस तो ऐसे होते हैं कि गाड़ी में कोई फॉल्ट हो आ गया, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो पा रही है, तो उस केस में क्या करता है सामने वाला बंदा जो है वो लगातार सेल्फ देता रहता है, सेल्फ देता है, पंद्रह सेकंड तक, बीस सेकंड तक सेल्फ दिया, गाड़ी स्टार्ट नहीं हुई, रुका, पाँच सेकंड भी नहीं रुकता, उसके बाद दोबारा बीस सेकंड तक सेल्फ देने लगता है। तो यदि कोई इस तरीके का वर्स्ट केस है कि एक मिनट तक उसने सेल्फ दिया है रुक रुक के भी, तो एक मिनट में जो है, एक मिनट तक इसने जो है सौ एम्पियर जो है खींचा, एक मिनट तक लगातार जो है इसने सौ एम्पियर खींचा। अभी अगर बैटरी के स्पेसिफिकेशन को हम देखें तो छत्तीस सौ एम्पियर मिनट की हमने देखा कि अगर बैटरी जो है सिक्सटी एम्पियर आवर्स की है, या हम इस तरीके से भी ले सकते हैं कि बैटरी पे आपने देखा है कि सिक्सटी एम्पियर आवर की बैटरी है और 600 एम्प जो है लिखा रहता है उसके ऊपर, सिक्सटी एम्पियर आवर और सिक्स हंड्रेड एम्पियर्स। तो इसका मतलब क्या हो गया, sixty ampere hours Sixty ampere hours divided by six hundred. तो यहाँ पे ये सीधा सीधा आ गया कि एम्पियर्स तो कटेगी क्योंकि सिक्स हंड्रेड एम्पियर ये बैटरी सप्लाई करेगी टोटल। टोटल अगर ये सिक्स हंड्रेड एम्पियर सप्लाई कर रही है तो ये हो गया हमारे पास ज़ीरो पॉइंट वन आवर। तो ज़ीरो पॉइंट वन आवर तक ये जो है हमारे को इतना सप्लाई देगी। अब ज़ीरो पॉइंट वन आवर तक अगर ये हमको इतना सप्लाई देगी तो ज़ीरो पॉइंट वन आवर हमारे पास क्या हो जाता है, ज़ीरो पॉइंट वन आवर हो गया हमारे पास कितने मिनट हो गए, तो इंटू उसको जो है हम सिक्सटी से करेंगे तो छः मिनट। तो छः मिनट तक जो है, छः मिनट तक जो है हमको ये बैटरी छः सौ एम्पियर, छः सौ एम्पियर जो है छः मिनट में हमको दे देगी। अब अगर छः मिनट में छः सौ एम्पियर है और एक मिनट तक ये महाशय घूमते रहे हैं, सौ एम्पियर उसका खा गए हैं एक मिनट तक, एक मिनट में, एक मिनट तक लगातार जो है सौ एम्पियर इन्होंने खाया है, तो बैटरी के अंदर की पावर तो एकदम ही चुस गई, एकदम अंदर से बहुत सारे एम्पियर उसने एकदम से खींच लिया और लगातार खींचे जा रहा है, खींचे जा रहा है। और ये एक मिनट की बात है, यदि गाड़ी में और भी फॉल्ट है तो भाई साहब हमने जहाँ तक फील्ड में देखा है आधे आधे घंटे तक सेल्फ लगाते रहते हैं, तो बैटरी क्या होती है धीरे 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 इतनी चुस जाती है कि बिल्कुल ख़त्म सी हो जाती है, उसको फिर चार्जिंग पे डालना पड़ता है। तो ये रीज़न है कि हम बैटरी का इस्तेमाल नहीं कर रहे, बैटरी का इस्तेमाल हम नहीं करेंगे पूरी गाड़ी में सप्लाई देने के लिए, क्योंकि बैटरी जो है वो एक पावर सोर्स है, एक, एक सोर्स है जो इलेक्ट्रिसिटी बना नहीं रहा, उसने इलेक्ट्रिसिटी स्टोर कर रखी है और उसमें इलेक्ट्रिसिटी धीरे धीरे उससे निकलती आती है और ख़त्म होती आती है। तो वो एक पॉइंट पे आके ख़त्म हो जाएगी रास्ते में, और पता लगा रास्ते में अगर गाड़ी है alternator नहीं लगा रखा, हम, हम बैटरी से ही सब कुछ पावर दे रहे हैं, तो वो बीच रास्ते में गाड़ी जो है खड़ी हो जाएगी, क्योंकि सेंसर्स पे करंट नहीं जाएगा और क्रैंक सेंसर पे यदि अगर पाँच वोल्ट का करंट नहीं गया तो गाड़ी स्टार्ट नहीं होती। तो ये एक रीज़न है, एक मेजर रीज़न है कि बैटरी को हम यूज़ नहीं करते, क्योंकि बैटरी जो है उसमें से पावर ख़त्म होनी होनी है। दूसरी तरफ हमारे पास alternator है, ये जब घूमता है तो पावर बनाता है। अब जैसे इसकी पुली टर्न होती है, पुली इसकी घूमती है तो ये पावर बनाता है और उस इलेक्ट्रिसिटी से ये बैटरी को भी सप्लाई देता है कि बैटरी का जो एक सौ एम्पियर एक मिनट में चूस लिया है सेल्फ ने, तो वो उसको वापस से रिकवर करे, उस सौ एम्पियर को रिकवर कराता है। तो ये सारी चीज़ alternator करता है ताकि हमारी बैटरी की लाइफ भी बनी रहे और हमारे को गाड़ी में जितने भी इलेक्ट्रिक अप्लायंसेस हैं वो अच्छी तरीके से वर्कआउट करे। ये हमारा काम होता है alternator का।
और आई होप आपको इस वीडियो से थोड़ा बहुत तो नॉलेज मिलेगा ही, मिला ही है alternator के बारे में। अगली वीडियो में हम देखेंगे कि alternator किस तरीके से काम करता है। ये जैसे कि alternator का कटआउट है, ये alternator के अंदर के पार्ट्स हैं, ये किस तरीके से alternator काम करता है, तो ये हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो को देखने के लिए उसका इंतज़ार करें। तब तक के लिए thank you.